नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, रक्त में आरबीसी के बढ़ने से कौन सी स्थिति बन जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आरबीसी जब रक्त में बढ़ जाता है तो पॉलीसाइथीमिया, पॉलीसाइथीमिया नामक रोग हो जाती है रक्त में आरबीसी की संख्या बढ़ने से। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, वर्णांधता आदमी, वर्णांधता वाली आदमी को लाल रंग दिखाई देगा, तो इसका आंसर हो जाएगा हरा। वर्णांधता यानी कि जिसको कलर में फर्क ना पता चलता हो तो उस आदमी को लाल रंग हरा दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईईजी का प्रयोग किया, प्रयोग किसके कार्य का पता लगाने के लिए किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा मस्तिष्क। अगर यहाँ पे ईसीजी होता तो ईसीजी का प्रयोग हृदय का, हृदय के कार्य को पता लगाने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय की एक धड़कन में लगभग कितना समय लगता है? तो इसका आंसर होगा zero point eight second. Zero point eight second का समय लगता है हृदय की एक धड़कन में। तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आप याद रखिएगा, इसे लिख लीजिए, कहीं नोट कर लीजिए, क्योंकि ये कई बार एग्जाम में पूछा जा सक जा चुका है कि हृदय की एक धड़कन में लगभग कितना समय लगता है, तो zero point eight second. Next question देख लेते हैं, सर्वग्राही कौन सा रुधिर वर्ग होता है? सर्वग्राही यानी कि सबसे रक्त लेने वाला, ऐसा कौन सा ब्लड ग्रुप है जो सभी से रक्त ले सकता है लेकिन दे नहीं सकता? तो वो आंसर हो जाएगा blood A B, A B group का व्यक्ति सभी से ब्लड ले सकता है लेकिन दे नहीं सकता। तो ऐसे सर्वदाता कौन सा हो जाएगा? सर्वदाता ओ हो जाएगा, ओ ब्लड ग्रुप, वो सभी को दे सकता है और सर्वग्राही सभी से ले सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त स्कंदन में सहायक विटामिन होता है। इसका आंसर हो जाएगा विटामिन के। रक्त स्कंदन यानी कि रक्त का जमना, अगर कहीं ब्लीडिंग हो रही है, लगातार अगर बह रही है, अगर उस रक्त बंद नहीं हो रहा है, जम नहीं पा रहा है, तो उसका कारण होगा विटामिन के की कमी के कारण वो ऐसा हो रहा है। लेकिन अगर रक्त जमाने में अगर सहायक विटामिन की बात करें तो हो जाएगा विटामिन के। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नवजात शिशु को बीसीजी का टीका कब लगाया जाना चाहिए? बीसीजी का टीका जन्म लेने के बाद तत्काल, जन्म लेने के बाद तत्काल लग जाना चाहिए बीसीजी का टीका। अगर किसी कारण से लग नहीं पाता है तो जन्म से लेकर एक साल तक बीसीजी का टीका कभी भी दिया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, पहला सफल हृदय प्रत्यारोपण किया था। तो फर्स्ट हार्ट ट्रांसप्लांट किसने किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा सी एन बर्नार्ड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मानव त्वचा का रंग बनता है, मानव त्वचा का रंग बनता है किस कारण से बनता है? मेलेनिन के कारण। ये याद रखिएगा, जैसे किसी का कलर डार्क होता है, किसी का कलर हल्का होता है, तो क्या कारण से ऐसा होता है कि कोई किस अलग अलग कलर के होते हैं? तो मेलेनिन, शरीर में मेलेनिन पाया जाता है, उसके कारण से जिसमें जिसके शरीर में मेलेनिन की मात्रा अधिक होती है उसका रंग डार्क होता है, और जिसके शरीर में मेलेनिन की मात्रा कम होती है उसका कलर हल्का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? तो यहाँ पे देख लेते हैं अधिवृक्क एड्रिनल ग्रंथि। कौन सी ग्रंथि? एड्रिनल ग्रंथि रक्तदाब का नियंत्रण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन का कार्य है। शरीर में हीमोग्लोबिन का क्या कार्य है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन ले जाना। ऑक्सीजन अगर पूरे शरीर में प्रवाहित होती है तो वो सिर्फ हीमोग्लोबिन के कारण होती है। हीमोग्लोबिन ही ऑक्सीजन का वाहक होता है। ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रक्तदाब मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर है स्फिग्मोमैनोमीटर। रक्तदाब यानी बीपी, बीपी मापने के मशीन को क्या कहा जाता है? तो स्फिग्मोमैनोमीटर, जिसे बीपी मशीन के नाम से भी जाना जाता है। तो बीपी मशीन का नाम अगर पूछता है कहीं पर तो उसका हो जाएगा स्फिग्मोमैनोमीटर।